नमस्ते दोस्तों, चलो आज बनाएंगे Bengali Fish sabji curry. पहले हम मच्छी में नमक हल्दी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लिए हैं, उसमें अभी मच्छी को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ऐसे हम सारे मछली को दोनों साइड ही अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब तक मछली फ्राई हो रहा है, हम दूसरे साइड में मसाला बना लेंगे। मसाले के लिए हम लिए हैं थोड़ा सा काला सरसों, जीरा और थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा सा प्याज और हरी मिर्ची और थोड़ा सा अदरक लेके चलो उसमें थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से ग्राइंडिंग कर लेंगे। देखिए दोस्तों, हमारा मछली एक साइड अच्छे से फ्राई हो गया है। हम अब उसको दूसरे साइड पलट देंगे। देखिए हमारा मछली अच्छा से फ्राई हो गया है। हम अब उसको अलग बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम सारे सब्जी को फ्राई कर लेंगे। पहले हम बैंगन को नमक हल्दी मिला के रखे थे, पहले बैंगन को फ्राई कर लेंगे। फिर उसके बाद गोभी आलू को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, धीमा करके गैस को, और उसमें थोड़ा सा नमक हल्दी डाल के फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, हम जिस तेल में फ्राई किए थे उसी तेल में हम अभी सब्जी भी बना सकते हैं। उसी में हम दे देंगे पहले कटा हुआ मिर्ची और पांच फुटन और पिसा हुआ टमाटर डाल के उसमें थोड़ा सा नमक हल्दी डाल के अच्छे से पकाएंगे। पकाने के बाद हम जो पीस के रखे थे मसाला, अभी मसाला डाल देंगे। डाल के अच्छे से भूनेंगे। भूनने के बाद हम सब्जी दे देंगे। सब्जी दे के अच्छे से मसाले के साथ मिला लेंगे। दोस्तों, आप कभी मछली के साथ सब्जी नहीं खाए तो ऐसे बना के खाइए, बहुत टेस्टी बनता है। अब चलो हम थोड़ा कटा हुआ धनिया पत्ता डाल के अच्छा से मिक्स कर लेंगे। देखिए मसाले के साथ सब्जी अच्छा से भून गया है। अब हम उसमें पानी डाल देंगे। पानी को थोड़ा सा उबाल आने तक छोड़ देंगे। उसके बाद हम फ्राई किया हुआ मछली को भी उसमें डाल देंगे।
दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, क्योंकि हम आप लोगों के लिए और नया नया रेसिपी लेके आएँगे। देखिए हमारा Bengali Fish sabji curry कितना अच्छा से बन गया है। आप भी बनाइए और खाइए।